Hello guys, welcome to new video, उमीद करते हैं guys, आप सभी ठीक होंगे guys, आज किस interesting video में बात करने वाले हैं, upcoming Honda CBR 150 के बारे में guys, मैं आप बहुत दिनों से देख रहा हूँ कि आप लोग बार बार पूछ रहे थे जो कि आप लोग वीडियो में देख पार होंगे, यह सेम लोग यहाँ पे international market में available है, लेकिन अभी तक guys, इंडिया में इसे launch नहीं किया गया है, आप guys, बहुत दिनों से यह चीज़े सामने आ रहे थी कि अब launch की जाएगी, अब launch की जाएगी, अब launch की जाएगी, लेकिन फिलाल कोई भी official news नहीं आई है, पर इस आज की इस वीडियो में upcoming CBR 150 के बारे में ही बात करने वाले है, I hope दोस्तों आप लोगों के लिए आज की जो वीडियो को काफिता helpful होने वाले है, चली दोस्तों आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, अगर चैनल पर पहली बरहा हैं तो प्लीज अपने भाई के चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बिल की अगन को आउन कर लिजेगा, ताकि ऐसे ही प्लस दोस्तों मैं आपको बता दू यह जो CBR 150 होने वाली है, यह काफी नेक्स लिवल भी होने वाली, यह भी बात को ध्यान में रखेगा, देखी दोस्तों सबसे पहले बात करें, प्राइस के बारे में कि कितना प्राइस जाएगी, तो मैं आपको बता दू यह बाइक लगबाग आप माल लीजिए गाइस, 1,60,000, 1,60,000 रुपे के आसपास किये बाइक, आपको एक सुरूम प्राइस देखने को मल सकती है, याने कि ओन रूर प्राइस मतलब मतलब अरौन टू लाइक रुपीज के आसपास की देखने को मिलेगी, जैसे आपको पता ही दोस्तों कुछ दि इस बाइक के कुछ स्पेसिफिकेशन के बारे में तो वो चीजे सामने आई है, ठीक है, बाइक में 149.16 CC के इंजन देखने को मिलेगा, मैक्सिमम पार में 17.1 का PS4 है, जो कि 9,000 रुपे में पावर जनरेट करता है, मैक्सिमम टॉर्क में 14.4 का निटरमिटन टॉर्क है, जो इस बाइक में देखने को मिलने वाली है, प्लस दूस्तों मैं आपको बता दू, CBR150 भाई उसकी जो परफॉर्मेंस रहेगी, वो किसी भी 200 CC बाइक से कम नहीं होने वाली है, मैं आपको बता दू, यह बाइक बहुत अच्छा परफॉर्म करती है, और आज भी जो आपको old C CBR150 का भी मिल जाया, तो उसे चला कर देखना, आज भी क्या दम है उस बाइक में, दूस्तों अगर बात करें बाइक के इस फीडियो मिटर के बारे में, तो बाइक में आपको फुली डिजिटल मिटर कोंसल देखने को मिलेगा, जिसमें आप लोगों को सारे फीचर्स मिलें नहीं आए कि फ्रेंड में इसमें अपसाइड डाउन आएंगे या नहीं आएंगे, लेकिन आप अब अबिस्ती बात है कि होनेट 2.0 में युएजडी फॉक सस्पेंशन आ चुके है, तो इस बाइक में भी दोस्तों आप लोगों को अपसाइड डाउन सस्पेंशन आपको इस बाइक में देखने को मिल जाते हैं, प्लस दोस्तों अगर बात करें बाइक की फ्यूल टैंक कैपिसिटी के बारे में तो लगबख 12 लिटर के आसपस की फ्यूल टैंक कैपिसिटी रहेगी, बाइक का जो कर्विड रहेगा वो 139 kg के आसपस का देखने को मिलेगा और बाइक की जो siege height रहेगी गाईस वो लगबख आपको 795 mm से 800 mm के आसपास की देखने को मिल जाएगी Indian market में उपर से दोस्तों बात करें बाइक के electricals के बारे में तो electricals में दोस्तों जैसे आपको पता कि पहले जो CBR आती थी हमारे या 150 आती थी वो single headlight के साथ में आती थी बाइक में आपको dual LED light देखने को मिलती है जो कि fully white and काफी ज़्यादा bright होने वाली है टेल लेट में भी LED रहेगा टर्न सिंगल लेप भी आपको बाइक में LED मिलेगी 12 watt की 5 AH की आसपास की बैटरी आपको इस बाइक में देखने को मिल जाती है प्लस दोस्तों बात करें टायर साइज के बारे में तो टायर साइज में फ्रेंड में आपको बाइक में लगबग 180 का टायर देखने को मल जागा जो कि 17 बिल के साथ में आगा एरियर में आपको 130-70 की टायर देखने को मिलेगी वो 17 बिल के साथ में आपको बाइक में देखने को मिलने वाली है तो यह तो द दोस्तों अगर आप Google में सर्च करेंगे तो वहां पर दोस्तों कोई भी अच्छी तरीकी से नहीं बता रहे कि CBR कब इंडन मार्केट में लॉंच होगी क्योंकि दोस्तों ऑबिसी बात है ऑफिसियल नहीं आई है तो भाई हम यह नहीं कह सकते कि कब तक लॉंच होगी लेकिन दूस्तों बड़ेका अगले साल के संफुझने гру मैं अब देखते कि यह वह देहिए लॉंच होती है नहीं लॉंच होती है वेट करहे पाइप प VII करहें बताएगा सुनेकर आप लोगों अच्छी लगई तो प्लीस एक माइक जरूर बढर दिजेगा ताकि ऐसी इंटरस्टी उड़ों के नोटिफिकेशन बे आप तक पहुंसते रह सकें आप मेरी उड़ों अपडेट रह सकें जैहिन बंदे मात्रम